Hello everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सभी अच्छे होंगे। आज आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ जो डेली लाइफ में आपके काम को आसान कर देगी। वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपके लिए इसी तरह की न्यू न्यू tips लेकर आती रहती हूँ। तो फिर देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला जो मेरा टिप है इस तरह के बॉयल आलू को लेकर है। जब हम अपने घर पे सब्जी बनाते हैं तो बॉयल आलू हम इस तरह से छीलते हैं। तो ये देखिए इस तरह से नहीं छीलना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि नाखून में कभी प्रॉब्लम होती है या फिर जो नाखून की गंदगी होती है वो सारी आलू में लग जाती है। तो इसके लिए आपको ले लेना है इस तरह का फोक, और फोक से आपको आलू को छीलना है, हाथ से बिल्कुल भी नहीं छीलना है। और ये देखिए फोक से बिल्कुल आसान तरीके से आप आलू बॉयल आलू को आप छील सकेंगे। तो ये एकदम से बिल्कुल न्यू तरीका है। और एक जो आलू होंगे, किलो किलो आलू आप जो बॉईल किए होंगे आपने सिर्फ पाँच मिनट में ही आप फोक से इस तरह से छील लेंगे। तो आलू जो छीलने का ये तरीका है आपको बिल्कुल एकदम से नया है, तो अपने हाथ से बिल्कुल नहीं छीलिए, क्योंकि जो नाखून में जितने भी जर्म्स वगैरह होते हैं सारे आलू में लग जाते हैं। तो आलू जो होते हैं इस तरह से ख़राब हो जाते हैं, जर्म्स वाले आलू नहीं खाने चाहिए। तो आलू को हमें इस तरह से फोक से ही छीलना चाहिए। तो ये टिप आपको कैसा लगा मुझे एक कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आप जब भी बॉयल आलू छीलें तो इस तरह से ही छीलें, फोक से ही छीलें। तो आई होप आपको ये वाला टिप मेरा पसंद आया होगा। नेक्स्ट जो मेरा टिप है वो है इस तरह के नींबू को लेके। आजकल क्या है, गर्मी के सीज़न में हमारे घर पे नींबू तो आते ही रहते हैं, लेकिन आप क्या करना है, आपके इनको छिलकों को बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। ले लेना है एक पानी का बाउल। पानी के बाउल में हम इन छिलकों को डाल देंगे और 10 मिनट तक इनको बॉईल कर लेंगे। जितना भी नींबू का फ्लेवर होगा इस पानी में अब्जॉर्ब हो जाएगा, क्योंकि मार्केट में आप देखते हैं नींबू वाले लिक्विड साबुन या लिक्विड जो सर्फ मिलते हैं, तो उनसे आप कपड़े वगैरह या फिर बर्तन वगैरह वॉश कर सकते हैं। तो आज हम इन घर पर ही जो नींबू का एक लिक्विड सोप बनाएंगे। तो देखिए पानी हमने इसमें सारा पानी जो है इसमें डालकर नींबू को हटा लिया है। जितना भी इसमें जो नींबू का फ्लेवर था पानी में आ गया है। और एक स्पून इसमें मैंने सर्फ डाला है। सर्फ डालते ही आप देख सकते हैं पानी का कलर येलो हो गया है। और अगर आपके पास विनेगर हो तो एक स्पून इसमें विनेगर भी डाल सकते हैं, जितना पानी है उस हिसाब से विनेगर डाल सकते हैं। तो ठंडा होने के बाद आप इसको बोतल में रख सकते हैं। और ये देखिए कितना लिक्विड एक साबुन बनकर रेडी हो गया है। इससे आप घर के बर्तन वगैरह या फिर कपड़े जो होते हैं, वाइट कपड़े जो होते हैं, उनको क्लीन करने के लिए आप अगर इसमें थोड़ा सा भी ये नींबू का डाल देंगे तो कपड़े बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। तो ये देखिए गैस पर मैंने आप थोड़ा सा ही इसमें लिक्विड साबुन डाला है जो नींबू का हमने बनाया था और स्क्रबर से आप इसको गैस को भी क्लीन करेंगे तो गैस भी एकदम से चमक उठेगा। तो जो नींबू आप फेंक देते हैं उनको फेंकना नहीं है। इस तरह से आप बहुत सारे नींबू अगर पड़े हों तो काफ़ी सारा आप ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड साबुन बना सकते हैं घर पर ही। तो ये क्लीनिंग का बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है। तो आई होप आपको ये वाला टिप मेरा पसंद आया होगा। नेक्स्ट जो टिप है वो है स्कूल के कपड़े हो या फिर हो घर के कपड़े, बच्चे क्या करते हैं इस तरह से इनका दाग दाग, पेन का दाग जो कपड़ों पर लगा देते हैं तो क्या होता है इन्हें हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। जो इन पेन का दाग जो लग जाता है, वाइट कपड़ों पे लग जाता है या फिर कोई भी से भी कपड़ों पे लग जाता है, इसे मिटाने का बहुत ही ज़्यादा झंझट नज़र आता है। इसके लिए करना क्या है, आपको ले लेना है एक स्पून विनेगर और विनेगर लगाकर और थोड़ा सा इसमें हम जो मीठा सोडा होता है, बेकिंग सोडा जो हो, तो उसमें इसमें डाल दे और इसके बाद इसको हल्का सा मिलाकर हल्का सा रब करके आपको ले लेनी है एक हरी मिर्च। जी हाँ फ्रेंड्स, एक ले लेनी है हरी मिर्च। सुन के थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन आप खुद ही ये मैजिक देखेंगे कि हरी मिर्च से पैन के दाग किस तरह से आप छुड़ा सकते हैं। तो इसके ऊपर हरी मिर्च को हल्का सा रब करना है। हरी मिर्च में एक ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है कि जो इनके दाग होते हैं, जो पैन के दाग होते हैं, बहुत जल्दी से गायब हो जाते हैं। और ये देखिए दो मिनट तक हरी मिर्च को इसमें हल्का सा रगड़ना है। और अगर आपके हाथ पे जलन हो हरी मिर्च से तो आप जो होता है टूथब्रश, उससे भी आप रगड़ सकते हैं हरी मिर्च के टुकड़े इसमें करके। और टूथब्रश होता है ख़राब वाला, उससे भी आप रगड़ सकते हैं अगर हाथ में अगर जलन वगैरह हो तो। तो ये देखिए पाँच मिनट में मैंने रगड़ लिया है और इसको पाँच मिनट इसको छोड़ देंगे। आपको लगे कि जिस जो हरी मिर्च का जितना भी जूस है इस कपड़े ने अब्सॉर्ब कर लिया है तो आप इसको छोड़ दें पाँच मिनट के लिए। और ये देखिए जो हरी मिर्च का जितना भी जूस था इस कपड़े ने अब्सॉर्ब कर लिया है इंक के जो ऊपर जो था। तो इसके बाद क्या करना है, पाँच मिनट छोड़ने के बाद अब हमें पानी का बाउल ले लेना है और दो मिनट उसमें रगड़ना है। और फ्रेंड्स खुद ही देखेंगे मैजिक के बिल्कुल ही जो इंक का दाग था वाइट कपड़ों में गायब हो गया है। तो ना हमने इसमें कोई सर्फ का यूज़ किया है और ना हमने इसको वॉशिंग मशीन में धोया है और ना बिल्कुल भी तो सर्फ वगैरह का तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। बिना सर्फ के एक छोटी सी हरी मिर्च से ही इंक का दाग गायब कर दिया है और बिल्कुल भी दिख नहीं रहा है। आप खुद ही देख सकते हैं, खुद ही चेक कर सकते हैं, मैजिक आपके सामने है। तो ये इंक का दाग इस तरह से बच्चे के स्कूल वगैरह या जाते हैं उनके कपड़ों में, वाइट कपड़ों में या फिर घर पर भी अगर इंक का दाग किसी भी पेन का दाग किसी भी कपड़ों में लग जाए तो छोटी सी हरी मिर्च से ही आप इसको क्लीन कर सकते हैं। यह बहुत ही बढ़िया आइडिया है। तो आई होप आपको ये वाला टिप पसंद आया होगा। तो मेरा नेक्स्ट जो टिप है वो है इस तरह के घर के बर्तन को लेकर, गिलास हो या फिर इस तरह के बाउल हो, कभी-कभी ये फंस ही जाते हैं किचन में तो हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इनको निकालने के लिए। ऐसे फंस जाते हैं जैसे आपस में जुड़वा भाई हों, तो इनको निकालने के लिए इतनी ज़बरदस्त प्रॉब्लम होती है, निकलते ही नहीं है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ले लेनी है आइस, बर्फ़ ले लेनी है, बर्फ़ के टुकड़े ले लेने हैं और इनको बर्फ़ के ऊपर रख देना है। पाँच मिनट इनको बर्फ़ के टुकड़ों के ऊपर ही रहने दें। इससे क्या होगा कि जो आपस में जो ये बहुत ज़बरदस्त जुड़े हुए हैं ये पाँच मिनट के बाद निकल जाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, जो ये बर्तन है, बाउल है, एकदम से ठंडे पड़ गए हैं। ये आप खुद ही दे सकते हैं कि कितना ठंडा हो गया है। अब आप कोशिश करेंगे इसको निकालने की तो सिर्फ दो मिनट में ही निकल जाएंगे। और देखिए ठंडा होने के बाद सिर्फ आइस से ही ये आपस में निकल गए हैं और ये इस तरह निकले हैं जैसे कि बहुत बड़े दुश्मन हो। तो ये फ्रेंड्स देखिए आपको मेरा ये टिप कैसा लगा। अगर आपके किचन में इस तरह से गिलास भी फंस जाएं तो आप आइस में रख दें तो फटाफट से निकल जाएंगे। तो फटाफट निकलने से क्या होगा कि आपके समय की भी बचत होगी, टाइम भी ख़राब नहीं होगा। आई होप आपको ये सारे टिप पसंद आए होंगे। सबसे ज़्यादा कौन सा टिप पसंद आया मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट tips के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.